बड़ी खबर ये कि सोने और चांदी के भाव में आज भारी गिरावट देखने को मिली है। भाव सात महीने के निचले स्तर पर पहुंच गए हैं।
सोना व चांदी खरीदने का शानदार मौका आज सराफा बाजार खुलते ही लगातार इस सप्ताह भी आज दूसरे दिन जोरदार गिरावट आई है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sone Chandi Ke Bhav Live की एक और नई वीडियो में। दोस्तों, जिन माताओं बहनों को शादी विवाह के लिए सोने व चांदी के गहने बनवाने हैं या फिर आप सस्ता सोना खरीदने या फिर निवेश करने का सोच रहे थे तो आपको बता दें आपके लिए शानदार मौका है। जी हाँ दोस्तों, यकीन मानिए इसके बाद सोने व चांदी के दामों में शायद इतनी बड़ी गिरावट कभी ना आए, क्योंकि देखा जाए तो इस सप्ताह सोने व चांदी के दामों में लगातार गिरावट का दौर जारी है और आज भी सोने व चांदी के दामों में जोरदार गिरावट आई है। ऐसे में यदि आप भी सोने व चांदी के गहने बनवाने का इंतजार कर रहे थे तो अब जल्दी करें, क्योंकि बजट के बाद सोने व चांदी के दाम भरभरा कर नीचे आ गए हैं। ऐसे में चलिए जान लेते हैं आज अट्ठारह के रेट, बाईस के रेट और चौबीस के रेट के हिसाब से सोने के ताजा भाव क्या है। साथ ही आपको बताएंगे आज एक किलो चांदी का ताजा भाव क्या है, वह जानेंगे आज एक तोला सोने का ताजा भाव क्या है। लेकिन उससे पहले रोजाना सोने व चांदी के ताजा भाव पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को एक प्यारा सा लाइक कर देना। चलिए पहले जान लेते हैं आज चांदी के क्या भाव हैं। दोस्तों, आपको रोजाना हम बताते हैं कि चांदी के दाम सत्तानबे हजार जाने के बाद चांदी के दामों में लगातार गिरावट आ रही है और ये इसलिए बताते हैं ताकि आप डिफरेंट पता कर सकें कि सत्तानबे हजार जाने के बाद आज एक ग्राम चांदी का भाव इक्यासी रुपए पैंतीस पैसे है। आठ ग्राम चांदी का भाव छह सौ पचास रुपए आठ पैसे है। दस ग्राम चांदी का भाव आठ सौ तेरह रुपए पाँच पैसे है। सौ ग्राम चांदी का भाव आठ हजार एक सौ पैंतीस रुपए है। वहीं आज एक किलो चांदी का भाव इक्यासी हजार तीन सौ पचास रुपए है। देखा जाए तो चांदी के दामों में लगातार उतार चढ़ाव का सिलसिला जारी था, लेकिन जैसे ही बजट आया और सरकार ने आयात शुल्क पर छूट दी, उसके बाद लगातार सोने व चांदी के दाम भरभराकर नीचे आ गए हैं। और देखा जाए तो चांदी के दामों में लगभग बारह से तेरह हजार रुपए तक की गिरावट आ चुकी है। वहीं आज भी चांदी के दामों में जोरदार गिरावट आई है और एक किलो चांदी में आठ सौ बयालीस रुपए चांदी सस्ती हुई है। ऐसे में यदि आप चांदी के पायल, बिछिया या फिर कोई और गहने बनवाना चाहते थे तो आपके लिए शानदार मौका है। वहीं यदि आप चांदी के निवेशक हैं तो आपके लिए सुनहरा अवसर है। अब आप इस मौके को न गंवाएं, क्योंकि सोने व चांदी के जानकारों का मानना है अभी भी सोने व चांदी के दामों में और ज्यादा गिरावट आ सकती है। वहीं सोने के दाम लगभग अभी दस हजार रुपए तक नीचे आएंगे और चांदी के दामों में पंद्रह हजार रुपए की गिरावट आ सकती है। तो आप सभी क्या चाहते हैं, सोने व चांदी के दाम कितने कम होने चाहिए? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर लिखें, क्योंकि आप सभी की राय बहुत ज्यादा शुभ होती है और आप सभी ने जब से कमेंट करना शुरू किया है लगातार सोने व चांदी के दाम कम हो रहे हैं। तो आप सभी दबाकर कमेंट करें और वीडियो को शेयर करें। चलिए अब जान लेते हैं आज अट्ठारह के रेट के हिसाब से सोने के क्या भाव हैं। आज अट्ठारह के रेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव पचपन सौ तिरसठ रुपए है और 10 ग्राम सोने का भाव पचपन हजार छह सौ तीस रुपए है। चलिए अब जान लेते हैं आज 22 कैरेट के हिसाब से सोने के क्या भाव हैं। उससे पहले दोस्तों आपको बता दें, इस वीडियो में आज आपके शहर के भी एक तोला सोने के दाम बताए जाएंगे, तो वीडियो को बिल्कुल आखिरी तक जरूर देखें, क्योंकि आज 22 कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव सड़सठ सौ तीन रुपए है, आठ ग्राम सोने का भाव तिरपन हजार छह सौ चौबीस रुपए है, दस ग्राम सोने का भाव सड़सठ हजार तीस रुपए है, सौ ग्राम सोने का भाव छह लाख सत्तर हजार तीन सौ रुपए है। दोस्तों देखा जाए तो आज भी सोने के दामों में जोरदार गिरावट आई है और 100 ग्राम में बारह सौ रुपए, दस ग्राम में एक सौ बीस रुपए सोना सस्ता हुआ है। वहीं आज 24 कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव अड़सठ सौ अड़सठ रुपए है, आठ ग्राम सोने का भाव चौवन हजार नौ सौ चौवालीस रुपए है, दस ग्राम सोने का भाव अड़सठ हजार छह सौ अस्सी रुपए है, सौ ग्राम सोने का भाव छह लाख छियासी हजार आठ सौ रुपए है। चलिए आप जान लेते हैं आज आपके शहर में एक तोला सोने का ताजा भाव क्या है। आप जानेंगे कुछ प्रमुख शहरों में सोने के ताजा भाव। दोस्तों देखा जाए तो आज दिल्ली में एक तोला सोने का भाव उनहत्तर हजार एक सौ पंचानबे रुपए से लेके उनहत्तर हजार चार सौ बावन रुपए आपको पड़ेगा। वहीं मुंबई में आज एक तोला सोने का भाव अड़सठ हजार सात सौ रुपए से लेके उनहत्तर हजार एक सौ पंचानबे रुपए है। पंजाब में आज एक तोला सोने का भाव अड़सठ हजार सात सौ रुपए से लेके उनहत्तर हजार एक सौ नब्बे रुपए है। कोलकाता में आज एक तोला सोने का भाव अड़सठ हजार आठ सौ बावन रुपए से लेकर उनहत्तर हजार एक सौ पंचानबे रुपए है। बेंगलोर में आज एक तोला सोने का भाव अड़सठ हजार सात सौ बावन रुपए से लेके उनहत्तर हजार एक सौ पंचानबे रुपए है। जयपुर में आज एक तोला सोने का भाव उनहत्तर हजार एक सौ बावन रुपए से लेके उनहत्तर हजार एक सौ पंचानबे रुपए है। चेन्नई में आज एक तोला सोने का भाव अड़सठ हजार सात सौ रुपए से लेके उनहत्तर हजार एक सौ पंचानबे रुपए है। गुरुग्राम में आज एक तोला सोने का भाव सड़सठ हजार सात सौ रुपए से लेके उनहत्तर हजार एक सौ बावन रुपए है। पटना में आज एक तोला सोने का भाव अड़सठ हजार छह सौ बावन रुपए से लेके उनहत्तर हजार एक सौ पंचानबे रुपए है। भुवनेश्वर में आज एक तोला सोने का भाव अड़सठ हजार नौ सौ बावन रुपए से लेके उनहत्तर हजार एक सौ पंचानबे रुपए है। हैदराबाद में आज एक तोला सोने का भाव सड़सठ हजार पाँच सौ रुपए से लेकर उनहत्तर हजार एक सौ पंचानबे रुपए है। अहमदाबाद में आज एक तोला सोने का भाव अड़सठ हजार सात सौ रुपए से लेके उनहत्तर हजार एक सौ बावन रुपए है। लखनऊ में आज एक तोला सोने का भाव अड़सठ हजार नौ सौ रुपए से लेके उनहत्तर हजार एक सौ बानबे रुपए है। कानपुर में आज एक तोला सोने का भाव सड़सठ हजार नौ सौ बयासी रुपए से लेके उनहत्तर हजार एक सौ बानबे रुपए है। आगरा में आज एक तोला सोने का भाव उनहत्तर हजार एक सौ बावन रुपए है। वाराणसी में आज एक तोला सोने का भाव सड़सठ हजार नौ सौ बानबे रुपए से लेके उनहत्तर हजार एक सौ बानबे रुपए है। रायपुर छत्तीसगढ़ में आज एक तोला सोने का भाव सड़सठ हजार नौ सौ बयालीस रुपए से लेके उनहत्तर हजार एक सौ बानबे रुपए है।
मध्य प्रदेश में आज एक तोला सोने का भाव सड़सठ हजार आठ सौ बावन रुपए से लेके उनहत्तर हजार एक सौ बानबे रुपए है। भोपाल में आज एक तोला सोने का भाव अड़सठ हजार नौ सौ बावन रुपए से लेके उनहत्तर हजार एक सौ बानबे रुपए है। तो दोस्तों ये थे हमारे द्वारा बताए गए आज सोने व चांदी के ताजा भाव। वीडियो आपको उपयोगी लगा हो तो प्लीज एक प्यारा सा लाइक करके ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।